यदि कोई महिला रखती है खुले बाल तो होती है बर्बादी। आज इस वीडियो में हम आपको यही सब बातें बताने वाले हैं, इसलिए वीडियो को आखिरी तक ध्यान से ज़रूर देखें। भारतीय संस्कृति में कब खुले बाल रखना चाहिए और कब नहीं, यह समाज में प्रचलित धारणा है। प्राचीन काल से यह धारणा व्याप्त है कि खुले बाल रखना अमंगल का प्रतीक है। भारत में कोई भी महिला खुले बाल नहीं रखती है। हालांकि वर्तमान समय में पाश्चात्य संस्कृति के प्रभाव से महिलाएं बाल कटवाने और खुले बाल रखने लगती हैं। यह कितना सही है या नहीं, यह तो हम नहीं जानते, लेकिन इस संबंध में प्रचलित मान्यता आपको ज़रूर सुनना चाहिए। क्या होता है खुले बाल रखने से? नंबर एक, महिलाओं के लिए केश विन्यास अत्यंत आवश्यक है। उलझे और बिखरे हुए बाल अमंगलकारी कहे गए हैं। केकई का कोप भवन में बिखरे बालों में रुदन करने से अयोध्या का अमंगल हो गया था। नंबर दो, कहते हैं कि खुले बाल रखने से महिलाओं की सोच और आचरण भी स्वच्छंद होने लगते हैं। यही नियम पुरुषों पर भी लागू होता है। जो पुरुष बड़े-बड़े खुले और लहराते हुए बाल रख लेते हैं, उनकी मानसिक स्थिति भी बदल जाती है। नंबर तीन, समाज में ऐसी मान्यता प्रचलित है कि बालों के द्वारा बहुत ऐसी तंत्र क्रियाएं होती हैं। कोई महिला खुले बाल करके निर्जन स्थान या अशुद्ध स्थान से गुजरती है तो इसके लिए किसी अनजान शक्ति के बस में होने की संभावना बढ़ जाती है। खुले बाल रखने से अनजान शक्तियां आकर्षित होती हैं। आपको बताते हैं कि आखिर महिलाएं कब कटवा सकती हैं अपने बाल। नंबर एक, बालाजी जैसे स्थान पर किसी मन्नत या संकल्प आदि के चलते केश मुंडन करवा सकती हैं। मुंडन या बाल कटाने के बाद शुद्ध स्नान आवश्यक बताया गया है। नंबर दो, भारत में कई जगहों पर महिलाएं जब विधवा हो जाती तब उनका केश मुंडन करवाया जाता है या बालों को छोटा किया जाता है। नंबर तीन, महिलाएं जब संन्यास ग्रहण करती हैं तब उनका केश मुंडन कराया जाता है। नंबर चार, किसी प्रकार का कोई रोग हो या बीमारी हो तो चिकित्सक की सलाह पर भी केश मुंडन कराया जा सकता है। अब बताते हैं आपको कि महिलाएं कब रख सकती हैं खुले बाल। नंबर एक, एकांत में केवल अपने पति के लिए इन्हें खोल सकती हैं। नंबर दो, पति से वियुक्त और शोक में डूबी हुई स्त्री ही बाल खुले रखती है, जैसे अशोक वाटिका में सीता। नंबर तीन, रजस्वला स्त्री खुले बाल रख सकती है, बशर्ते कि वह नियमों का पालन करती हो। नंबर चार, स्नान के पश्चात तब तक बाल खुले रखे जा सकते हैं जब तक कि वह सूख ना जाएं। अब बताते हैं आपको बालों पर कुछ अन्य मान्यताएं।
नंबर एक, स्नान पश्चात बालों में तेल लगाने के बाद उसी हाथ से शरीर के किसी भी अंग में तेल ना लगाएँ। नंबर दो, भोजन आदि में बाल आ जाए तो उस भोजन को त्याग दिया जाता है। नंबर तीन, गरुड़ पुराण के अनुसार बालों में काम का वास रहता है। नंबर चार बार बार बालों को स्पर्श करना दोषकारक है, क्योंकि बालों को अशुद्ध माना गया है। इसलिए कोई भी जप, अनुष्ठान, चूड़ाकरण, यज्ञोपवीत आदि शुभाशुभ कृत्यों में शोर कर्म कराया जाता है और शिखा बंधन करने के पश्चात हस्त प्रक्षालन कर शुद्ध किया जाता है। नंबर पाँच, विद्वानों के अनुसार कहा जाता है कि ऋषि मुनियों ने शोध कर यह अनुभव किया कि सिर के काले बाल को पिरामिड नुमा बनाकर सिर के ऊपरी ओर या शिखा के ऊपर रखने से वह सूर्य से निकली किरणों को अवशोषित करके शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं, जिससे चेहरे की आभा चमकदार, शरीर सुडोल और बलवान होता है। हालाँकि इस पर शोध किए जाने की आवश्यकता है। नंबर छः, रामायण में बताया गया है कि जब देवी सीता का श्री राम से विवाह होने वाला होता है, उस समय उनकी माता सुनैना ने उनके बाल बांधते हुए था कि विवाह उपरांत सदा अपने केश बाँध कर रखना, क्योंकि सौभाग्यवती स्त्री के बालों को सम्मान की निशानी माना गया है। बंधे हुए लंबे बाल आभूषण श्रृंगार होने के साथ साथ संस्कार और मर्यादा में रहना सिखाते हैं। नंबर सात, आज भी किसी लंबे अनुष्ठान, नवरात्रि पर्व, श्रावण मास और श्राद्ध पर्व आदि में नियमपूर्वक बाल रक्षा कर शक्ति अर्जन किया जाता है। ऋषि मुनियों और साध्वियों ने हमेशा बाल को बाँध कर ही रखा है। अब बताते हैं आपको महिलाओं के बालों को छेड़ने का परिणाम। नंबर एक, रामायण में जब माता सीता का रावण हरण करता है तो उन्हें केशों से पकड़कर अपने पुष्पक विमान में ले जाता है। इसके परिणाम स्वरूप उसका और उसके वंश का नाश हो जाता है। नंबर दो, महाभारत में द्रौपदी को दुर्योधन का भाई दुशासन उसके बाल पकड़कर खींचकर भरी सभा में लाता है। इस पर द्रौपदी ने प्रतिज्ञा ली थी कि अब यह बाल वह तभी बनेंगे जबकि दुशासन के रक्त से इसे धोया जाएगा। परिणाम स्वरूप कौरवों का वंश नष्ट हो गया था। नंबर तीन, कंस ने देवकी की आठवीं संतान को जब बालों से पकड़कर भूमि पर पटक कर मारना चाहा तो वह उसके हाथों से छूटकर महामाया के रूप में प्रकट हो गई। इसके परिणाम स्वरूप कंस के संपूर्ण कुल का नाश हो गया। इस तरह कई उदाहरण हैं कि जब भी किसी महिला के इसकी इच्छा के विरुद्ध उसके बाल पकड़े गए तो उस व्यक्ति के कुल का नाश हो गया था। ऐसे कई कारण हैं जिसके चलते भारतीय संस्कृति में बालों को बहुत महत्व दिया जाता है। इसे सम्मान और संस्कार का प्रतीक माना जाता है, इसलिए इसे सलीके से रखना बहुत ज़रूरी है। हमारे इस वीडियो को आप ज़रूर शेयर करें और हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।